हेलो एंड welcome का स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग senior women's inter zonal T twenty trophy की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर north zone women versus central zone women के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर C B F S T twenty के वीडियोज मिल जाएंगे, इसके अलावा यहाँ से अरेबियन टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको, आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की तो ये मैच सुबह में ग्यारह बजे यहाँ से भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना स्टेडियम लखनऊ में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग के लिए ठीक ठाक पिच है, लेकिन वुमन मैच से ज़्यादा स्कोर एक्सेप्टेबल नहीं रहेगा, ऐसे एक सौ तीस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम एन जेड वुमन की। तो नॉर्थ जोन वुमन ने अभी तक चार मुकाबले खेले, जहां से दो मैच जीती है, दो मैच में हारी है वो। देखो इनकी लास्ट मैच जो हुई ना, वो लास्ट मैच उनकी एक वीक टीम के सामने हुई थी, तो इन्होंने बहुत सारे बदलाव किए थे। इवन कुछ अच्छे प्लेयर बैटिंग के लिए भी नहीं आई थी, वो मैं हम थोड़े से आगे बात करते हैं। तो इस मैच के लिए इनको मीन्स के रेगुलर खेलना पड़ेगा, क्योंकि सामने जो टीम है, सामने मजबूत टीम है। सी जेड की बात करें तो अभी तक इस टूर्नामेंट के अंदर अनबीटन हो रही है, तो ये मुकाबला जो यहाँ से होने वाला है ये एक बड़ी टक्कर होने वाली है। तो यहाँ से इनको मीन्स के अभी अभी प्रोफेशनली खेलना पड़ेगा। ओपनिंग की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर जैसे मोनिका पांडे और सुषमा वर्मा ने ओपनिंग किया, दोनों ही अच्छी चली। यहाँ पर 59 रन की एटी एटी सेवन यहाँ से सुषमा वर्मा ने किए। लेकिन पहले मैंने बता दिया आपको कि लास्ट मैच में जो उनका मुकाबला हुआ था, सामने बॉलिंग अटैक इतना कुछ खास नहीं था, लेकिन यहाँ पर उनका मुकाबला बहुत ही तगड़ा होने वाला है। तो अभी के लिए देखो, अगर यहाँ पर मोनिका पांडे खेलती तो इनको डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो। और वैसे आठ मैच के अंदर एटी सेवन रन के उनके कुछ रिकॉर्ड्स मिले थे। बाकी Sushma Verma very important pick रहेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से। देखो आज भी विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको कंफ्यूजन होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर सुषमा वर्मा है तो सामने यहाँ से नुजहत परवीन है, तो दोनों के बीच में कंफ्यूजन होने वाला है। इससे पहले जो हमने मैच कवर किया था वहाँ, वहाँ पर हम लोग दो विकेट कीपर के साथ गए थे, तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा करना पड़ सकता है। शीतल राणा अभी तक सारी मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, लेकिन विकेट्स की बात करें तो अभी तक उनको विकेट मिला नहीं। तो ऐसा इनको एज अ डिफरेंशियल में ट्राई करिएगा, क्योंकि इनका नाम वैसे आपको बैटिंग सेक्शन से दिखेगा। वैसे बैटिंग ठीक ठाक करवा लेती है, लेकिन अभी तक बैटिंग से कुछ खास किया नहीं। अभी लास्ट मैच के अंदर पहली बार बैटिंग आई जहाँ पर उन्होंने सिर्फ आठ रन किए। रुबिया सैयद की बात करूँ तो इससे पहले तो वो खेली नहीं थी, लेकिन लास्ट मैच वो पहली बार खेली। इससे पहले जो ये आंकड़े ऐसे टी ट्वेंटी गए उनके, इससे पहले वाली टी ट्वेंटी के। लेकिन लास्ट मैच के अंदर चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की, जहाँ पर विकेट लेस रही। बैटिंग से भी वो चौथे नंबर पर बैटिंग के लिए आई, वहाँ पर भी उनको कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं। तो शायद आज तो ये शायद खेलती हुई भी नजर ना आए, क्योंकि कुछ बड़े प्लेयरों को यहाँ पर बेंच में भी बिठाया तो शायद ये कम बैक भी कर सकते हैं। तो यहाँ से शायद या फिर रुबिया सैयद खेलती हुई नजर ना आए या फिर यहाँ पर शीतल राणा खेलती हुई नजर ना आए। बाकी बात करें सिमरन बहादुर ओके ओके रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करवाई थी, इससे पहले इनकन्सिस्टेंट थी, लेकिन परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा है। इनका इतना रिसेंटली इतना कोई खास फॉर्म नहीं है, तो इनको मैं शायद अभी के लिए सजेस्ट ना करूँ। वैसे टीम इंडिया की तरफ से इंटरनेशनल मैचेस वगैरह खेली हुई प्लेयर है, लेकिन रिसेंटली फॉर्म खराब है, तो शायद मैं इनको पिक ना करूँ। शिवानी गुप्ता की बात करूँ तो ओके ओके रहेंगी, इनको तो बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो तभी ट्राई करना है। बाकी अमनजोत कौर देखो बैटिंग के लिए कितने नंबर पर आई है, सातवें नंबर पर। इससे पहले तीन मैच हुई, वहाँ पर ओपनिंग किया था इस बंदी ने, तीनों मैच के अंदर लगातार ओपनिंग किया था। हालांकि बैटिंग से पहली मैच के अंदर सिक्सटी सिक्स रन करने के बाद पिछली दो मैच के अंदर इतना कुछ खास नहीं किया था, लेकिन लास्ट मैच की बात करें तो चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए पांच विकेट निकाल ली थी, लेकिन सामने टीम वीक थी। तो इस लेवल का परफॉर्मेंस आप लोग इनसे एक बार फिर से एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल नहीं रहेगा इनसे। हालांकि बैटिंग से इनसे परफॉर्मेंस की उम्मीद कर सकते हो आप लोग। वाइस कैप्टन, कैप्टन वगैरह के लिए अच्छी चॉइस है। अभी देखो हरलीन देओल की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर ना तो उनसे बॉलिंग करवाई, ना तो उन्होंने बॉलिंग की और ना ही उन्होंने बैटिंग की, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कंडीशन इनको ज़रूरत पड़ी नहीं लास्ट मैच के अंदर बैटिंग और बॉलिंग करने की, और ऐसा ही कुछ था। देखो लास्ट मैच के वीडियो में अगर आपको आपने देखा होगा मेरा वीडियो लास्ट मैच का, इस इनके मैच का, तो मैंने यहाँ से बोला था कि हरलीन देओल को इस मैच के लिए ड्रॉप कर सकते हो, और वैसा ही कुछ हुआ, उन, उनका कोई भी परफॉर्मेंस नहीं रहा। तो <clears throat> ऐसा कुछ हो सकता है, कभी-कभी हम, हम लोग भी ऐसी छोटी-छोटी भविष्यवाणी कर सकते हैं, लेकिन आज की मैच के लिए इंपॉर्टेंस रहेगी हरलीन देओल। बात करें ऐसे Kanika Ahuja very important pick रहेंगे, विकेट्स वगैरह चटका रही है। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला, इससे पहले चौबीस रन किए, एक विकेट निकाला, तो बैटिंग से तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, लेकिन यहाँ से बॉलिंग से लगभग विकेट लेते हुए नजर आएगी। Taniya Bhatia wicket keeping section से दिखेंगी। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, तो इनको शायद पिक ना करें। सोनिया लोहिया काफ़ी रिस्की रहेंगी। स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे सिमरन बहादुर और आर सैयद ने लास्ट मैच के अंदर स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी की। बाकी बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलती है तो इनके स्टेट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पर मिलेंगे। देखो यहाँ से अंसारी खेलती हुई नजर आ सकती है, यहाँ पर अनीशा अंसारी क्या शायद खेलती हुई नजर आ सकती है, या फिर अमनदीप कौर अगर खेलती है तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी गुलिया भी अगर खेलेगी तो स्टार्टिंग में आएगी, स्ट्राइकर, स्ट्राइकर गेंदबाजी ऐसे, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी ऐसे शुरुआत की ओवर्स पावर प्ले के अंदर ओवर्स की ओवर्स करवाएगी। बात करें ऐसे सी जेड वुमेन्स की, सेंट्रल जोन वुमन जो कि चार मैच खेली जा से चारों ही मैच जीतती हुई आ रही है अभी तक, और रिसेंटली उनके सारे प्लेयर्स जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, यानी कि टॉप में जो चार पांच प्लेयर है ना उसमें से एक दो प्लेयर्स तो चलता ही चलता है। ओपनिंग में यहाँ पर नुजहत परवीन और यहाँ पर जसिया अख्तर दोनों ओपनिंग करवाए। इंपॉर्टेंस की बात करो तो दोनों इंपॉर्टेंस रहेंगे। नुजहत परवीन यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से इंपॉर्टेंस रहेगी, तो जसिया अख्तर यहाँ से बैटिंग सेक्शन से इंपॉर्टेंट रहेगी। फिफ्टी सिक्स रन किए थे सेकंड लास्ट मैच के अंदर, पहली मैच के अंदर फोर्टी फोर थर्टी रन किए थे, लास्ट मैच के अंदर मैंने कैप्टन किया तो सिर्फ पंद्रह रन किए।
तो <clears throat> एज ए प्लेयर एक बार फिर से इंपॉर्टेंट रहेगी। चाहो तो आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, ऐसे नुजहत परवीन को या जसी अख्तर को, दोनों को आप लोग ट्राई कर सकते हैं as a captain vice captain के तौर पर। और दयालन हेमलता की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर इन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया और जिसके लिए वो जानी जाती है वो लेवल का परफॉर्मेंस उन, उनकी लास्ट मैच के अंदर देखने को मिला। तो एक बार फिर से यहाँ से मैं एज अ प्लेयर तो जरूर ट्राई करूंगा। इवन यहाँ से आप ही रिस्की तौर पर आप लोग इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन कर सकते हो, रिस्की नहीं सेफ भी रह सकती है क्योंकि ज़्यादातर पब्लिक इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन कर सकती है दयालन हेमलता को, क्योंकि ये वन डाउन बैटिंग के लिए भी आती है, ऐसे ओवर्स वगैरह भी करवाती है, तो इसके लिए ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है दयालन हेमलता, इनको जरूर ट्राई करना है। बाकी दिशा कसट की बात करो तो ये ओके ओके रहेंगे, इनको थोड़ा सा रिस्की तौर पर ट्राई करेगा। स्मॉल लीग के लिए शायद यहाँ पर इतने इंपॉर्टेंस ना रहे। बाकी मुस्कान मलिक एक अच्छी प्लेयर है, यहाँ पर सेकंड लास्ट मैच के अंदर हमको वन साइडेड विनिंग भी करवाया था, तो इस प्लेयर के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो। देखो इनकी भी विकेट्स गिरने वाली है आप, तो आज यहाँ से इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से दिखेगी मुस्कान मलिक और इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। अनुष्का शर्मा वैसे प्लेयर ज़बरदस्त है, लेकिन बैटिंग आनी इनकी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। देखो यहाँ पर ऊपर टॉप की बात करो, टॉप में से अगर तो टॉप की प्लेयर अगर जल्दी आउट हो जाती है या से दो तीन विकेट जल्दी गिर जाती है तो अनुष्का शर्मा एक बड़ा स्कोर भी कर सकते हैं। देखो इनके पास भी क्षमता है, 81 रन किए थे उन्होंने रिसेंटली जो मैच खेला गया था ऐसे सीनियर वुमेन्स टी ट्वेंटी, वहाँ पर 81 रन की एक बड़ी पारी खेली थी, तो इनके पास क्षमता है बड़े स्कोर करने की, लेकिन बैटिंग आनी चाहिए, तो इनको बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो, ऐसे ग्रैंड लीग वगैरह खेलो तभी ट्राई करेगा। बाकी बात करें ऐसे Anjali Sarvani very important pick रहेंगी। इवन आप लोग चाहे तो इनको रिस्की तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो ग्रैंड लीग वगैरह में। Poonam Yadav very important pick रहेंगे, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। लास्ट मैच की बात करो तो एक विकेट निकाला था। इसके अलावा यहाँ से तनुजा कन्वर को आप लोग ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच के अंदर बंदी ने चार विकेट निकाले थे, हर एक मैच के अंदर चार ओवर्स पूरी करवा रही है। विकेट्स की बात करें तो कभी कभी ऐसे बल्क में विकेट निकाल सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकाल लिया। बाकी यहाँ पर आप लोग एक एक आधी विकेट्स की उम्मीद कर सकते हो। देखो यहाँ से हमारे लिए पंट प्लेयर यही है राशि कनौजिया। देखो इनकी बात करें तो हर एक मैच के अंदर विकेट्स निकाल रही है, लेकिन ज़्यादातर पब्लिक की नज़र इनके ऊपर नहीं है क्योंकि इनका नाम काफ़ी नीचे है, बॉलिंग सेक्शन में है और इनका नाम काफ़ी नीचे है। अरुंधति रेड्डी रिसेंटली इतने कुछ खास फॉर्म में नहीं है, आ, इनकी ना धुलाई बहुत अच्छे से होती है, तो इनको रिस्क के तौर पर ट्राई करेगा, लेकिन याद रहे कि ये कभी भी दो तीन विकेट निकाल सकती है, तो ये आपको याद रखना है। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे अंजलि सरवाणी और यहाँ पर यहाँ से रेड्डी अरुंधति रेड्डी यहाँ पर स्टार्टिंग करेंगे। बाकी बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगी तो इनके स्टेट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी वहाँ पर चेंजेस वगैरह करने की। तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग कैसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे नुजहत परवीन के साथ ऐसे सुषमा वर्मा को मैंने दोनों को लिया हुआ है। तानिया भाटिया तो काफ़ी नीचे खेलती है, बाकी प्लेयर तो ज़बरदस्त है ये भी, लेकिन विकेट कीपिंग से आप सब आपको पॉइंट्स दे सकती है। बैटिंग सेक्शन की बात करो तो ऐसे दयालन हेमलता, इनके अलावा यहाँ पर हरलीन देओल और इनके अलावा ऐसे जक्ष जस जे अख्तर को लिया हुआ है। रिस्क यहाँ पर मुस्कान मलिक के ऊपर लेना है। प्लेयर ज़बरदस्त है, देखो ज़्यादातर पब्लिक इनको लेके नहीं जाएगी, लेकिन ये बंदी कभी भी ऐसे तीस पैंतीस रन करते हुए आपको वन साइडेड विनिंग करवा सकती है, जैसा कि हमने एक बार किया भी है। तो आप लोग चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर अमनजोत कौर और यहाँ पर टी कन्वर हमारी टीम के अंदर रहेंगी। यहाँ पर आप लोग शायद सही है तो शायद आज नहीं खेलेंगी, फिर भी अगर खेलती है तो आप लोग ट्राई कर सकते हो इनको। अंसारी अगर खेलते हुए नजर आए तो इनको जरूर ट्राई करिएगा। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर पी यादव, के आहूजा, इनके अलावा यहाँ से अंजलि सरवाणी और यहाँ पर आर कनौजिया। देखो सिलेक्शन काफ़ी कम है, चौवालीस परसेंट सिलेक्शन है, तो ये फ़ायदा हमारे लिए रहेगा और इनको हमारी टीम के अंदर शामिल करना है और इनको जरूर लेके जाना है। टीम की बात करो तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी कि कैप्टन रहेगी हमारी यहाँ से हरलीन देओल, देखो आज बैटिंग के लिए भी आएगी और ओवर्स भी पूरी करवाएगी, और वाइस कैप्टन यहाँ से नुजहत परवीन रहेगी। अदरवाइज ऑप्शंस की बात करूँ तो यहाँ से अमनजोत कौर बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए, और जिस लेवल से लास्ट मैच के अंदर हेमलता फॉर्म में दिखी तो ये भी एक अच्छी चॉइस है, इनके ऊपर भी हम लोग पूरा रिस्क ले सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप का, तो इनको भी डेफिनेटली लेके जा सकते हैं। पहली बैटिंग अगर सी जेड वुमन की आती है तो अब यहाँ से जैसे अख्तर भी बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए। बाकी बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पर अंजलि सरवाणी है, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए। बाकी अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे कि जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दो, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल में मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।